Hello, I am Sunil Guleria और इस वीडियो में हम जो है वो Question number 4 of exercise 10.2 उसको सॉल्व करने वाले हैं। सो, ध्यान से देखिए आप, हमारे पास फर्स्ट पार्ट जो है, इसको पहले क्वेश्चन को आप रीड करेंगे तो हमें उसका बेनिफिट हो जाएगा कि क्वेश्चन जो है वो क्या है कि हमारे पास पार्ट है कि if a is equal to 2। अभी तक हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उसमें एक ही वैल्यू सब्सटीट्यूट कर रहे थे, इसमें हमें जो है we have to substitute the two values. For example एक ए की वैल्यू है and the second one is that is the value of B also. So first expression हम लेते हैं और फर्स्ट एक्सप्रेशन में हमारे पास आ जाता है कि that is what a square and then plus B square. अब a square plus B square है तो ए की वैल्यू हमने सब्सटीट्यूट करनी है 2, तो आप इसमें 2 सब्सटीट्यूट करिए और उसको स्क्वायर कर दीजिए, प्लस बी की वैल्यू जो है दैट इज़ माइनस टू और इसको स्क्वायर कर दीजिए। अब 2 into two so that is 4 and यहाँ पर इसको प्लस रहने दीजिए, पहले इसको सॉल्व करिए, minus two raise to power two, so minus two into minus two करते हैं तो minus minus plus, so that is two into two four. So यहाँ पर आपके पास प्लस जो है वो 4 आ जाता है, 4 प्लस 4 जो है वो आपके पास आंसर जो है वो उसका 8 आंसर आ जाता है। So this is your first part and now we want to solve the second part. Second part है और बिल्कुल ध्यान से लिखिए, ए स्क्वायर लिखेंगे हम, प्लस ए बी लिखेंगे हम, प्लस बी स्क्वायर लिखेंगे। अब जो ए की वैल्यू है वो हमने 2 सब्सटीट्यूट करनी है, तो यहाँ पर हमारे पास ए है और हमने इसकी वैल्यू 2 सब्सटीट्यूट करनी है, सो 2 स्क्वायर हो गया है हमारे पास, और प्लस अब इसमें ए एंड बी है तो ए की जगह आपने क्या सब्सटीट्यूट करना है 2, और बी की जगह हमने सब्सटीट्यूट करना minus two. So plus then B square है, बी स्क्वायर की जगह हमने माइनस टू का स्क्वायर करना है। कैलकुलेशन आपने बड़े ध्यान से करनी है और उसको डबल चेक करना है। अगर आप एग्जाम में सॉल्व करें उसको, two into two that is let's suppose 4, और यहाँ पर आपके पास प्लस का 2 है, माइनस का 2 है, प्लस माइनस जब मल्टीप्लाई होते हैं तो हमारे पास माइनस आ जाता है, टू इंटू टू हमारे पास 4 हो जाएगा, ये माइनस के 4 हो गए। अब इसको सॉल्व करते हैं, माइनस टू इंटू अगर करते हैं माइनस टू तो ये हमारे पास minus minus plus means 4 हो जाता है, तो ये हमारे पास 4 आ जाएगा सॉल्व करके माइनस वाला, तो यहाँ पर प्लस करके हमारे पास 4 आ जाता है। अब, आ, 4 प्लस 4 हमारे पास 8 आ जाता है, 8 माइनस 4 है तो हमारे पास आंसर जो है वो 4 आना चाहिए, तो इसका आंसर जो है वो 4 होना चाहिए हमारे पास। This is second part. Now we will try to solve the third part also. So third part में हमारे पास क्या है, आप इसको वैल्यूज़ को भी सामने रखिए। थर्ड पार्ट है हमारे पास a square minus B square. अब ए स्क्वायर है तो ए की वैल्यू हमारे पास 2 है, तो 2 का स्क्वायर कर दीजिए आप, माइनस बी हमारे पास माइनस टू है तो माइनस टू का स्क्वायर कर दीजिए। अब टू स्क्वायर फोर हो गया हमारे पास, ये माइनस का सिंबल अभी रहने दीजिए, minus two into minus two that is two into two four, minus into minus plus, तो हमारे पास ये फोर आ जाता है और, और यहाँ पर माइनस का सिंबल है, four minus four is equal to zero, इसका आंसर ज़ीरो होना चाहिए। तो ये हमारे पास तीन पार्ट हैं और इसमें हमारे पास जो है, आ, इसका आंसर ज़ीरो आ जाता है। So thanks for watching this.